Hey guys, I welcome you all to GS and Law. Now, recently Supreme Court ने एक बहुत ही पुराने पॉलिटिकल murder के केस में अपना फाइनल वर्डिक्ट दे दिया। लेकिन ये जो जजमेंट है ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि इसमें presumption of murder की बात करी गई abduction के केसेस में। आने वाले समय में it may be treated as a landmark judgement of criminal law. जानेंगे पूरा केस क्या है और इसमें कौन-कौन से प्रोविजंस पे बात की गई है। इस lecture की PDF आप हमारे Telegram Channel पे ले सकते हैं। इसके अलावा आप हमसे इन सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे जुड़ सकते हैं और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो वो आप मुझसे Quora पे पूछ सकते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि Supreme Court ने कौन सा ऐसा प्रिंसिपल दिया है इस केस में। Supreme Court ने साफ-साफ बोला कि अक्यूज्ड पर murder का चार्ज प्रिज्यूम कर लिया जाएगा अगर सेम अक्यूज्ड ने abduction और डिस्ट्रक्शन ऑफ कॉर्पस डेलिक्टी को किया है। अब यहां पर आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि इस शब्द का मतलब क्या है, कॉर्पस डेलिक्टी का अर्थ क्या है। केस का नाम है सोमा सुंदरम वर्सेस स्टेट। ये डिसाइड हुआ था 4/6/2020 को और ये जजमेंट 3 जजेस की बेंच ने दिया था। इस चीज को इसलिए ध्यान रखिएगा क्योंकि आगे ये रेलेवेंट हो जाता है। अब यहां पे हम जान लेते हैं केस के बैकग्राउंड के बारे में। 30 दिसंबर सन 2000 को the deceased that is mister M K Balan, जो कि एक्स एमएलए थे, उनको मिसिंग रिपोर्ट किया गया उनके बेटे के द्वारा। यहां पर प्रोसिक्यूशन ने अपना केस कुछ मेन पॉइंट्स पे बनाया था। पहला कि अक्यूज ने ऑलरेडी कन्फेशनल स्टेटमेंट्स दे दिए हैं। उसके बाद प्रोसिक्यूशन ने बताया कि मिस्टर एम के बालन ने जब अक्यूज्ड की डिमांड्स को नहीं माना तो अक्यूज ने अपने साथियों के साथ मिलकर उनका murder कर दिया एक सुनसान फैक्ट्री में ले जाकर। अक्यूज्ड यहां ही नहीं रुका, बल्कि एविडेंसेस मिटाने के ऑब्जेक्टिव से उसने 1 जनवरी सन 2001 को एक सरकारी क्रीमेशन ग्राउंड में डिसीज्ड की बॉडी को as a fictional person register कराया और उनकी बॉडी को जला दिया गया। साथ ही साथ एक डेथ सर्टिफिकेट भी इश्यू करवा लिया उस फिक्शनल नाम पे। यहां मैं आपको बता दूं कि ये पहला जजमेंट नहीं था इस केस में Supreme Court के द्वारा, बल्कि 28 सितंबर 2016 को Supreme Court की 2 जज बेंच ने स्प्लिट वर्डिक्ट दिया था। यहां पर जस्टिस वी गोपाल गौड़ा ने अक्यूज को एक्विट कर दिया था, जबकि जस्टिस अरुण मिश्रा ने अक्यूज्ड को कन्विक्ट किया था। और इसी स्प्लिट जजमेंट के कारण Supreme Court की 3 जजेस बेंच को फाइनली इस केस को डिसाइड करना पड़ा। अब यहाँ पर मेन हाइलाइट्स जान लेते हैं। जस्टिस गौड़ा ने बोला कि सेक्शन 109 ऑफ ipc को अप्लाई करना इतना आसान नहीं है और सिर्फ कॉन्स्पिरेसी प्रूव कर देना ही सफिशिएंट नहीं होगा, बल्कि ये भी प्रूव करना पड़ेगा कि एक ओवर्ट एक्ट कमिट किया गया है in furtherance of the conspiracy. असल में हुआ क्या कि अक्यूज्ड के ऊपर सेक्शन 120 बी ऑफ ipc का भी चार्ज लगाया गया था, बट प्रोसिक्यूट्रिक्स उसको प्रूव नहीं कर पाया इसलिए अब अगर अक्यूज्ड को section 302 read with section 109 of IPC के अंतर्गत पनिश करना है तो उसके ओवर्ट एक्ट को भी प्रूव करना पड़ेगा। अब due to lack of evidence, जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया कि अक्यूज ने डिसीज्ड की बॉडी को क्रीमेट करवा दिया था, इसकी वजह से डिसीज्ड की बॉडी का ना तो पोस्टमार्टम हो पाया और ना ही murder की कंक्लूसिव एविडेंसेस प्रोसिक्यूट्रिक्स को मिल पाए। तो जस्टिस गौड़ा का कहना था कि अगर murder प्रूव नहीं हुआ है तो यानी कि एक्टस रियस नहीं है, और जब एक्टस रियस नहीं है तो अक्यूज को इन सेक्शंस के अंडर में पनिश नहीं किया जा सकता। दूसरी तरफ जस्टिस अरुण मिश्रा का कहना था कि सेक्शन 109 के तहत अबेटर को वैसे ही पनिश किया जाएगा जैसे कि प्रिंसिपल ऑफेंडर को पनिश किया जाता है, क्योंकि जो murder है वो कॉन्सिक्वेंस ऑफ अबेटमेंट है। यहाँ पर जस्टिस मिश्रा ने यह भी क्लियर किया कि अगर अक्यूज को सेक्शन 120 बी के अंतर्गत एक्विट कर दिया गया है तो उसका कतई ये मतलब नहीं है कि उसके ऊपर सेक्शन 109 नहीं अप्लाई हो सकता। और विटनेसेस के स्टेटमेंट्स से ये प्रूव हो चुका था कि इस केस में एपेलेंट के द्वारा अबेटमेंट किया गया था। यहाँ पर जस्टिस मिश्रा ने एक और बात क्लियर की कि जो सेक्शन 120 बी है वो एक इंडिपेंडेंट ऑफेंस है और सेक्शन 120 बी को लगाने के लिए सेक्शन 109 का चार्ज जरूरी नहीं है, और ऐसे ही सेक्शन 109 के चार्ज को लगाने के लिए सेक्शन 120 बी को प्रूव करना जरूरी नहीं है। बेसिकली जस्टिस मिश्रा दोनों सेक्शंस को सेपरेट लेकर चल रहे थे, जबकि जस्टिस गौड़ा का मानना था कि सेम नेचर के डिफरेंट ऑफेंसेस को साथ में पढ़ा जाना चाहिए। अब हम इस केस से रिलेटेड जो रेलेवेंट प्रोविजंस हैं उनको देख लेते हैं। सबसे पहले है सेक्शन 109 ऑफ आईपीसी। इसमें पनिशमेंट ऑफ अबेटमेंट उन ऑफेंसेस के लिए दी गई है जिनके लिए कोई एक्सप्रेस प्रोविजन नहीं दिया हुआ है। सेक्शन 109 ये कहता है कि ऐसे अबेटमेंट में अबेटर को ऐसे पनिश किया जाएगा जैसे कि उसने खुद ऑफेंस किया हो, यानी कि जो पनिशमेंट उस ऑफेंस के लिए है वही punishment abetment of that offence के लिए भी होगी। यहाँ पर एक्सप्लेनेशन क्लियरली प्रोवाइड करता है कि कोई भी act in consequence of abetment माना जाएगा अगर वो या तो इंस्टिगेशन के द्वारा हुआ हो या फिर कॉन्स्पिरेसी के परसुएंस में हुआ हो या फिर उस ऑफेंस के लिए एड प्रोवाइड की गई हो। दूसरी तरफ सेक्शन 120 बी कहता है कि कोई भी व्यक्ति जो कि पार्टी है एक क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी का, उसको वैसे ही पनिश किया जाएगा जैसे कि उसने अबेट किया हो उस ऑफेंस को। अब यहाँ पर तीन तरीके के ऑफेंसेस के बारे में दिया हुआ है। पहला, ऑफेंसेस पनिशेबल विद डेथ, दूसरा, offences punishable with imprisonment for life, और तीसरा, offences punishable with rigorous imprisonment for a term of 2 years और अपवर्ड्स, यानी कि 2 साल या 2 साल से ऊपर की सजा या रिगरस इम्प्रिजनमेंट की पनिशमेंट प्रोवाइड की गई हो उस ऑफेंस में। अब ये सेक्शन उन्हीं ऑफेंसेस को कवर करता है जिनके अबेटमेंट के लिए कोई एक्सप्रेस प्रोविजन आईपीसी में नहीं दिया गया है। सब क्लॉज 2 ये कहता है कि अगर कोई ऐसी क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी की गई है जो कि पनिशेबल है विद पनिशमेंट not mentioned in subsection one तो उस केस में जो कॉन्स्पिरेटर है, उसको छह महीने की सजा हो सकती है या फिर फाइन लग सकता है या फिर दोनों ही। अब यहाँ पर एविडेंस एक्ट के एक सेक्शन को देख लेते हैं, सेक्शन 106 क्योंकि जब थ्री जजेस बेंच ने अपना डिसीज़न सुनाया तो सेक्शन 106 का इस्तेमाल करते हुए डिफेंस के आर्गुमेंट्स को डिसमेंटल कर दिया। सेक्शन 106 कहता है कि अगर किसी व्यक्ति को किसी फैक्ट के बारे में नॉलेज है तो the burden of proving that fact is upon that person. ये आगे जब हम जजमेंट को पढ़ेंगे तो प्रेजेंट केस में सेक्शन 106 की एप्लीकेबिलिटी को और अच्छे से देखेंगे। अब यहाँ पर कोर्ट के सामने इश्यू था कि क्या जो अबडक्टर है वो murder के लिए लाइबल होगा even if the murder has not been proved. यहाँ पर क्योंकि डिसीज्ड की बॉडी जलाई जा चुकी थी, इस वजह से ज़्यादा एविडेंसेस नहीं थे प्रोसिक्यूशन के पास। लेकिन यहाँ पर कोर्ट ने हेल्ड किया कि अगर abduction के बाद murder होता है और रीजनेबल सर्कमस्टांसेस हैं तो ये कोर्ट प्रिज्यूम कर सकता है कि एबडक्टर ने ही murder किया है। अब यहाँ पर कोर्ट ने सेक्शन 106 का इस्तेमाल करते हुए ये बोला कि abduction के बाद जो डिसीज्ड है, उसके वेयर अबाउट्स या उसके विषय में जो भी जानकारी है, वो अबडक्टर के ही पास होगी। साथ ही साथ कोर्ट ने यहाँ पर साफ़ कर दिया कि non production of body is fatal to the prosecution case, यानी कि अगर प्रोसिक्यूशन डिसीज की बॉडी को प्रोड्यूस करने में असफल रहा है तो ये प्रोसिक्यूशन के आर्ग्यूमेंट्स के अगेंस्ट नहीं जाता है। आगे कोर्ट ने एक बहुत ही लैंडमार्क जजमेंट का हवाला दिया, state of West Bengal versus Mir Mohammad Omar. इस केस का पैरा 13 और पैरा 21 प्रेजेंट जजमेंट में कोट किया गया है। इस केस में सेक्शन 364 को एक्सप्लेन करते हुए कोर्ट ने कहा कि प्रोसिक्यूशन का यह टास्क है कि वो डेमोन्स्ट्रेट करे कि डिसीज्ड का abduction murder के लिए हुआ था। और कोर्ट ने कहा कि अगर ऐसे केस में जिसमें ऑब्जेक्टिव एबडक्ट करके murder करना है, अगर उस केस में आगे जाके murder नहीं भी होता है तो भी ऑफेंस कंप्लीट हो जाएगा जैसे ही abduction किया जाएगा। डिफेंस के आर्ग्यूमेंट को ध्यान रखते हुए कोर्ट ने कहा कि abduction करते समय अगर एबडक्टर का ऑब्जेक्टिव murder करना नहीं है तो उसके ऊपर 364 नहीं अप्लाई होगा। और अगर abduction के बाद में जो अक्यूज्ड हैं उन्होंने विक्टिम को मार दिया तो वहाँ पर कोर्ट उसको कल्पेबल होमिसाइड में कंसिडर कर सकती है। लेकिन आगे पैरा 21 में ऑनरेबल Supreme Court ने बोला कि आजकल लोगों को पहले किडनैप किया जाता है और बाद में उनको मार दिया जाता है। अगर 364 का प्रिंसिपल हम हर केस में लागू करने लगे तो ये बहुत ही डेंजरस प्रेसिडेंट हो जाएगा, क्योंकि किसी का murder करने के बाद बहुत ही आसान होता है उसकी बॉडी को डिस्पोज ऑफ़ कर देना। आप एज एन अक्यूज्ड ये बोलो कि मेरा तो ऑब्जेक्टिव सिर्फ abduction करना था और मुझे नहीं पता कि इसकी डेथ कैसे हुई है, तो कोर्ट इस आर्ग्यूमेंट को मानने से मना कर सकती है। यहाँ पर आपके वोकैबुलरी के लिए एक शब्द मैं बता दूं, मरॉडर। इसका अर्थ होता है रेडर या फिर प्लंडरर। ये शब्द अंग्रेजों के द्वारा डकैतों के लिए यूज किया जाता था, खासकर कि वो डकैत जो कि रॉबरी करने के साथ साथ मास किलिंग में भी शामिल होते थे। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि मेरे इस वीडियो का जो सोर्स था वो एससीसी ब्लॉग था, जिसके इस आर्टिकल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप उसको फ्रीली एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर दूसरा ये जो आर्टिकल है लाइव लॉ का, ये काफी इंटरेस्टिंग कवरेज है। इस आर्टिकल में राइटर ने एविडेंस लॉ के पॉइंट ऑफ व्यू से पूरे केस को एनालाइज करने की कोशिश की है, खास करके सेक्शन 114 और सेक्शन 133 ऑफ एविडेंस एक्ट। इससे आपको पता चलेगा कि दो बड़े पब्लिशर्स एक ही केस को किस तरीके से कवर करते हैं। इसीलिए बेहतर यही होता है कि आप एक चीज को डिफरेंट सोर्सेज से पढ़ें। तो ये था हमारा एनालिसिस इस पूरे टॉपिक का। इस लेक्चर की PDF आपको हमारे Telegram Channel पे मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you. जय हिंद।